आज मैं आप सबसे कविता बेहन के अव्यक्त होने पर मिल रही हुए। कविता बेहन लौकिक में दो भाई और एक बेहन थी। बाले काल से ही कविता बेहन अपने मातर जी के साथ इस ज्यानमाद में आई है। बजपन से ही ज्यान के बनी सौखिन थी। बाबा के प्रति उनके मन में बहुत आस्था थी। साथ ही छोटे पन से ही सेवा करने की भावना थी अंदर से। उनके माता जी का पूरा सयोग था। माता जी ने तीनों ही बच्चों को ज्यान में लाया। कविता बहन वो अपने पिटा जी का बहुत बंधन था। चुप चुप करके भी आती थी। और चुप चुप करके वो दूर का भी बनती थी। बहुत सुंदर सरल सभाव नम्रभावना की थी। जब यह पास कर लिया। यह पास करने के बाद अपने पिटा जी से नौकली के वहां ने गुहाटी में रहती। उनका जर्म तेशपुर में हुआ था। फिर हमने गुहाटी में उसको बिलाया। कुछ दित नौकली की उनोंने। करने के बाद तो पुरा ही अपने तन मन से समर्पित हो गुए। इन मन से तो समर्पित थी। तन से भी सेवा में पुरा लगी। सेवा करने की बहुत शौखीन थी। निर्भर थी, निडर्ग थी, अथक सेवाधारी थी। इस तरह दीरे दीरे आगे बड़ी। एक बाद उनके पिता जीत को भी लिवर सिरोसिस हुआ। और गुहाटी उनको बिलाया गया। जैसे ही कुहाटी के अंदर हॉस्पिटल में मैं देखने के लिए गई। उनको मुझ से देवी का साक्षा तर हो गया। और तब से ही उनका भी जीवन बदिल गया। उनका भी बाबा के प्रति, प्रेम भाव, सद्धा भाव, निश्चय बुद्धी बन गया। जैसे और दीरे-दीरे कभिता को भी इस इश्वरी सेवा में समर्पित कर दिया। मन से तो थी यह, तन से भी उनने प्रतिप कर दिया। इस तरह तविता बेन समर्पित होकर थोड़े समय, थोड़े दिन, थोड़े महिने, थोड़े साथ तो मेरे पास रही, फिर मैंने अचानर एक तिन उनको त्रिपुरा की सेवा के लिए आगरे किया, त्रिपुरा की सेवा में उनको भीजा देया, जब वो त्रिपुरा गई, उस समय वहाँ एक दो भाईर सहयोगी बन रहे हैं और दीरे-दीरे उन्होंने पाउं जमाया और सेवा किये पाउं जमा कर उन्होंने सेवा को आगे बढ़ाया त्रिपुरा की राध्धानी है अगरतल्ला में खोग सेवा किये और रिटिट सेंटर ही बनाया सेवा भी की सेंटर अपना बना लिया इस तरह आज अगरतल्ला की करेक्शन उन्होंने लगबत दस बारा ब्रांचे बनाए छूटे-छूटे बहुत सारे ब्रांचे बड़े-ब स्थक थी स्वखीन थी इतले कि बहुत साधा जीवन व्यतित करती थी दीरे-दीरे अपने परोसी देश परोसी देश बंगला देश वहां भी उन्होंने आगे बढ़ी आगे बढ़कर उन्होंने अपना पाउं जमाया धाटा के अंदर जो बंगला देश की राधानी है भाष दीरों में रहकर सन्यासी के अश्रों में रहकर करी कि वहां की सेवाई के बहले तो भासा नहीं जानती थी तो भाष ने बहुत बंगली चलती है और बंगला देश में उठाही बंगली तो उन्होंने भासा भी सीख लिए और अपनी भासा को जानने के काना राभ बह निर्भय होकर बंगाली भासा के अंदर क्लास कराती थी, बाशन करती थी, बी आईपी से मिलती भी थी, इस तरह धाका के अंदर भी खुब सेवाई की, खाली धाका में ही नहीं इतना अच्छी तरह से उन्होंने पालना की, जहां से दो-तिन कुमारिया भी लेगी, एक तो मेर पास ही रहती है वेवी, वहां भी मैने वहां ही सेवाई दे रही है, दीरे-दीरे धाका का दूसरा शहर, चट्टग्राम, वहां भी सेवा की है, वहां भी बाबा का घर बसाया, कापी भाई मैने है, तीसरा भी उन्होंने खुला, वह है पलास, पलास में भी उन्होंने सेव और अवी भी वहाँ पर बहुत बड़े रूप में हॉल बना रहे हैं ऐसी मिठी सेवाधारी बहन जो हर बात में निपुन थी जहां भी कई है सब भी उनके जर्णों में नवन करते थी क्योंकि उनका जीवन एक देवी के समान था देवी गुनों से संपन्न थी विल्कुल भी छुपाने की आदत नहीं थी सचली कोडी थी विल्कुल भी छुपाती नहीं थी जो अभी बात हो निमित को बताना ही है छोटी गलती होने से भी अपनी गलती को मेरे सामने छुपाती नहीं थी गलती को भी बता देती थी इस तरह उन्होंने अपने जीवन को दिव्य गुण संपन बनाते वे आगे बढ़ती गई सबी भाई वहनों का भी उनके प्रती इतना आकशन था उनके आकशन काकारओं की दिजी पवितरता थि और पवितृता गुणों से संपन होने के कारओं सभी भाई वेहनवी सभी वेहनवी उनको बहाँ प्यार करती थी ऐसी महांत पस्विनी योग युक्त आत्मा योग के प्रती बहाँ सद्धा थी अंत तक भी वो योग में ही रहती थी om shanti में dr. dipak भाई हुं मैं आदर इन्य कवीता दिदी का लोखिक में भाई हुं मैं और दिदी का अजीब समंद्र है मेरा लोखिक जन्मा 1979 और दिदी का अलोकिक इश्वरे जन्मा 1979 हम साथ में ज्यान में चले दिदी मेरे ले लोकिक दिदी भी थी बड़ी दिदी होने के नात she was just like my second mother दिदी के साथ आज कुछ स्मृति चारण करने में मजे बहुत खुशी हो दई है दिदी और हम पढ़ाई में साथ में थे वो मेरी लोकिक माजे से मेरी लोकिक पालना भी करती थी और वो हमें इस्वर्य पालना भी करती थी ग्यानरमित को पढ़ना, अभ्यक्तवानियों को पढ़ना ये सिखाती थी दिदी के साथ हम स्कूल से आते हुए हमारे सेंटर में जाती थे बेनों से मिलके, मैं तो छोटा था लेकिन वो मुझे ग्यान में आगे बढ़ाने की प्रेणा देती थी फिर बाद में 1995 में दिदी का जो समर्पन हुआ, आदर ने प्रकास्मनी दादी आई हुई थी उस समय में उनका छोटा भाई कहा जाता है भाई ही कन्यादान करता है माता पिता के सामने तो मुझे कन्यादान करने का अफसर भी मिला और दिदी ने मेरा भी इश्वरे विद्यालने में लाने के लिए मुझे प्रेणा दिया, मुझे पत प्रसस्त किया, मुझे पढ़ाई में मदद किया, हमेशा वो प्रेणा देती थी भाई पढ़के सेवा करना, सेवा के लिए आगे बढ़ना और उनके प्रेणा से ही मैं यहां त्रिपरा इनिवर्चिटी में नोक्री भी करता हूँ और बाबा की घर में समर्पित भी हूँ दीदी का मेरे जिबन में बहुत चारा उफदान है उन्हों नकेबल मेरा ज्यान की पालना की मेरे स्थूल पालना भी की नकेबल स्थूल पालना की मेरे बुद्धी की पालना भी की मावा की ग्यान में मुरली के प्रती उनका अगार स्ने था वो कहती थी रोज मुरली पढ़ के सोना हम मुरली पढ़ते थे उस मुरली को उस अभ्यक्तवानी को सिराने में रख देते थे इस तरह से पढ़ते पढ़ते हम आगे भी बढ़े यहां मैंने देखा दिदी ने 1995 में त्रिपुरा में आ कि जो सेवाएं बढ़ाई उसमें दीदी ने सब को अपना बनाया वो केबल मेरे लिए ही लोकिक दीदी नहीं थी सब के लिए लोकिक मा भी थी और यहां सेंटर में रहने वाले हमारे भाई बहनों के लिए भी वो बहुत प्रहणा की शोत थी एक उधारन ह विलू एजुकेशन कोर्स जब चालो हुआ दीदी ने सब बहनों को पढ़ने के लिए प्रहना दिया लोकिक में वो मुझे चहती थी कि मेरा भाई भी डॉक्टर बने मेरा भाई बड़ा डॉक्टर है और मेरा छोटा भाई भी डॉक्टर बनेगा तो मैंने भी पीजी कर ल लेकिन उनका तबियत थोड़ा थोड़ा नरम होता गया 2016 से फिर भी उन्होंने बहुत बड़े-बड़े सेवाई की और यह कैसी इत्तफाक है जब मैं जन्मा था दिदी ने मेरे को होस्पिटल से लाने वाली थी और मैं उनका पार्थिव देह को होस्पिटल से लाने के लिए इस बारने मित्त बना लेकिन मुझे खुशी है इतनी महान आत्मा वो मेरी दिदी बनी यह तो मेरा सुभाग्य है इस प्रांत में बावा का ज्यान आगे बढ़ाने में उनका जो आवदान है यह आगे जाके बहुत बड़ा रूप लेगा हजारों बावा के बच्चे इस प कल्प लिए हमने विदा कर दिया लेकिन यह कितनी बात है हर कल्प उनके सातस मिलते रहेंगे अनम्त-अनम्त मिलते रहेंगे बहुत फुशी की बात यह तनी बड़ी महानात्मा आज हमारे ब्राह्मन बीच में गई हैं लेकिन उनका एक नया और कोई सेवा का रूप होगा शायद इसलिए बावा ने उनको ले गिया इसकी नई जारनी के लिए हम दिदी को सुब भावनाई देते हैं वो जहां भी रहे बावा का सेवा करती रहे अब नया शरीर जो उनको मिलेगा वो भी तंदर को लिया जो आगे आपके काम को आगे बढ़ाएंगे ओम शांति अधी अधी बैन कविता जी यूथीं की शिरुआत से ही यूथीं के कारेक्राव में बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करती रही चाहीं फिजिकली दूर थी मीटिंस में हर समय नहीं भी पहुंच पाती थी फिर भी हर प्रकार के कारेक्रमों के लिए सदा ही आपका उमंग उत्सा और उत्सुकता बकरार रही केवल यू थींगी नहीं आपने नौर्थीस्ट और बंगलादेश की सेवाओं में भी जिस हिम्मत से कार्य किया और सेवाओं को उठाया ये सच मुझ काबीले है उनका हस्ता मुस्कुराता हुआ चेहिरा आज भी बार बार सामने आता है जैसे अभी हसके कहेगी इस वर्ष और क्या नया है आज के दिन यूट्विंग की चेर परसन अधर्णिय रतर महिनी दादी जी अधर्णिय चंडरी का वहन और यूट्विंग की समस्त टीम की और से मैं आपको बहुत बहुत नहीं भरी श्राथांजली अर्पित करती हूँ हम सभी यूट्विंग के कमिटी मेंबर्स अभी भी आपके इस मुस्कुराते मुरग को भूल नहीं पाएंगे हम सबकी और से दुआएं हैं कि बहुत कविता अपनी आगे की जन्मी के लिए जाहां भी गई होंगी या जाएंगी प्यारे बागतादा आपके द्वारा बहुत विशेश सेवाएं कराएंगे और आगे भी आपके द्वारा कोई विशेश माइल स्टोंस सेवाओं में आप रख पाएंगी हम सब के दिल के आपको बहुत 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 दुआएं हैं। ओम शांती है। ओम शान्ती, कविता वेहिंजीर समंदे अनुभव बला आटा, अनुभव बला एटा क्वाम, उन्हें उन्हार्जे विशिषता, उन्हार्जे गुन, शे बर्णुना करे, शेशकरा जाये ना, आमी उन्हार संगे दिर्गोधिन दोरे आछी, उन्ही शो आटा नो बोई थेके उन्हाके देखछी, आट 2000 तेके उन्हार संगे आमी आछी, देखछी, उन्ही एमना जन विशेश बेख्ती, करूर लोकेर मद्दे, उन्हाके एक जन बला जाये, आमी एत्तो लोक देखेछी, एत्तो जगाई गेएछी, उन्हार्मतन, मानुष आमी कखनु आमी देखीनी, उन्हाके आमी कखोनु देखीनी, परणिंदा, परचर्चा, उन्ही साब शम, सबार, गुंटा उन्ही देख्ते हैं, एवं एक गुनेर, बन्न ना, उन्ही कर्ते तो अजो तो तो अख्छानी गुण की देखे एशे खी शिके हेशे शे जिनीस गुल्ब आमाधरके बोलते हैं एव tokensवा शिख्षाते हैं बोलतोय एग गुल्ब शिखोई एइवब एवभवे आमाधरके पैरणा दिये चेन उनि, उनि इरुकम चिले, उनार काचे जिए आश्बेन, उनार काचे छाहिए ज कनी आश ताम fellow, एक्ट कें, शान्ति ऐक्ट अनोभूतिप आशपोधित करताम। जय दि कीछु बलार्जन नो आजताम किनद आमरा बोलते पार्ताम ना, उनी एडुकम लूख छिलें, उनार की बोलबो उनी एकटा संतुष्ट, दे संतुष्ट मोनी छिलें, संतुषी देवीबल्लो हाई, उनार कखोणु असंतुष्ट दा, उनार मद्धे आमरा कखोणु आमी तो देखी इनी कोखनो, जखन, जा, किछुन, सब किछुन में देऊनी संतुष्ट उनी थाक्तेन। एक पशाज जिनिशरो उनार भालू लागे, संतुष्ट, दमिय। जए, जए, जएरकम, पारे, के ऊएकटाबिय। कोणी जिस एक गीर्ड़ दाय, मानुशर इच बोले जए, जए नहाँ, एक एरकम हेच, एक सब किछुत एकीटुटे उन्हार संतुष्ट उत्रता मिझेखे इन। उन्हार कुण काजेर कुण भॉय पे देनन। बाबा आमा संगे आछे, यह कुणु काज उनी भाई पेने, विरेड मोतें उनी सभाई के साहज देतें, कुणु दुख जो न, कुणु कीछ होलो, उनी कखुन उनी दुख कर बेनना, विरेड के उनी भुजिये, उनी सभाई के आनंद दावाज जन, उनार एरकम उनार भाब छिलें, और बेहोद द्रिष्टी छिलें, बेहोद भाब ना छिलें, उनी कखुनु छोटो कथा निये, चिन्तन करा, किछु बोला, एबं सब्सम उनी बेहोद, बड़ो-बड़ो शेबा, बड़ो-बड़ो, ई शब आमादर के पेरो नाधी तेंजे, बड़ो चिन्त करा जाये ना, उनार अंतीम समय, उनी घर्ती जोखुन, उनाके निये जाच्छेन, हस्पिचले, उनी कथा बलते पार छेन्ना, कि इन्तु एक्टा सब्दो उनार मुख दे बेलिये चे, बाबा, ए बाबा, आमरा जोदी किछु अक्टा बोलतां, बहेंजी के, बहेंजी गेची, एमाने बोला, आर की बोलवो, उनानमोतन बेखती है, एई दुनिया, आर पाबो की ना, मनहाई न, आर पाबो. ओम, शांती, आमी आगर्तला ते, सेवा कोर्छी, आबंग आमार नाम, बीके दिपाननिता, आबंग आमी आगर्तला, आबंग बांगलादेशेर जे मोख प्रशाशिका, बीके कोभीता बेहेंजी, उनार संगे थाकार आमार पार्ज बच्छोर, कंटिनुउस छिलाम, थाका आमी प्राप्त करेछी, आबंग उनार संगे शेई 5-6 बच्छोर थेके, जा अनुभव आमी पेएछी, ता आपनादे संग एकटु शियार करते छाई, आमी 5 बच्छोर धरे आछी, आबंग उनी ओई 5 बच्छोर धरेई बिभिन्नो शारेरीक अशुविधाई भुग छिल ता सत्यों उनाके आमी जतटुकु देखेछी, जे उनी एतो शारेरीक खाराब अवस्थार परेऊ, उनी की भाबे, हाशी मुखे, एबंग खुम्प उमं उच्छाहिर संगे, उनी शेबाके आतो शुन्दोर भाबे सामले गया छेन, होई तो बार क्यो पार बेन्ना, एबं आमी आमार छोटो बाला तेके एकटा इच्छा छिलो, जखन आमी माम्मार बोई पोर्ताम, तोखन आमार एकटे इच्छा छिलो, जे शोट्ती आमी जदी माम्मार संगे ठाक्ते पार्ताम, शोट्ती आमी जखन बेहेंजी शाते ठाक्ते पेरेची, उनार अंगे संगे ठाक पुरेची आपौं शोत्ती आमी माम्माधा ंधेखे, माम्मार इफ़े, और पुर्ण पेता म। उनार संगे थाकते पेडि आमार शे आशा। शेइ जे आमार एकट इच्छा चीलो माम्मा के दि Goog给ाखा एबं माम्मार संगे ठाकार शत्ती सेटा जनो बाबा पूर्णु कोरे दिये छें। उनार संगे थेके आमी अने कीछु सिक्ते पारी। जेमन माम्मार मद्दे बिभीर्णो गुण छीलें। उनी सहन शिलो थार प्रति मूर्ती छीलें। आर सब्थेके बरो छीलें। उनी नम्रोतार प्रति मूर्ती। छोटो होग, बरो होग, जयमनी होग, सबार संगे उनी मिले जेते पार्तें। उनार मद्दे एमोन सुन्दर कला छीलो जे उनी छोटोदेरो सम्मान दीतें। एबं, बरोदेर तो दिते नी, तार साते-शाते, छोट देर संगे, छोटर मतो मिले जेतेन। तो उनार एई गुण गुली, आमरा चाई, जे आमरो धारन कोत्ते पारी। एबं, अन्तीम समयर जे दिम गुली, एगुलीर कथा बोल्ले, सत्ती भाबा जाये ना। कारण, अन्तीम समयर शे शमय गुली, जे उनार एतो कस्ट दायोक छिलो, किन्तो उनार चेहरार मोद्धे, एक फोटा माबिंदु मात्रो देखाजेतोना। उनि ककोनो शोगोर तेनना, उनार तिब्र, जैंतो ना होतो, ता शोट्तेओ उनि भाबार विभिन्डो लिट्रेचर, भाबार विभिन्डो स्टड़ी निए विजी थाकतेन, उनि ककोनो ब्यार्थो कथा, बाग के की बोल छे एक अथा जुदी आमड़ा बोलते हो आश्ताम ताउ उनी शेगुली के शर्टे शेगुली के आमादर पॉज़िए दितेन एबंग शुन्दो रेक्टे एग्जाम्पल दिये आमादर पॉज़िव वेईते शेटाके श्वेई शमुष्रा समाधानों कोरे दितेन तो उनार मद्धे आमरा अनेकी छो देखते पाई एबंग तारी शाते शाते उनी जखन अन्तिम समय जखन उनाके जस्ट होस्पिटल एडमेट करा होए शेखाने उनी एतो जंत्रोना होच्छे उनाके सलाइन दवा होच्छे बिभिन्नो ट्रिटमेंट दवा तो खनी उनी शुदू बाबार कथाई सुनातेन एमां उनाके जखन आमना जिग्येश करताम बहेंजी आपनी के कारण एमन होए गे छीलो जे उनार सोडियाम डाउन होए गे छीलो सोडियाम डाउन होए जावार कारण उनार कथा गुली एक्टु एदिख्शेदी किन्तो ता सब्ते हो देखताम ची उनार कथार मुद्ती कुनू अन्बालांस छीलो ना डाक्तार नीजे आश्चोर जोखेतो कारण उनाके जखन जिगेश करताम बहेंची आपनी के उनी सब्समाई बलतेने आमी मास्त शर्बो शक्तिमान तो भाबुन्तो जीनी आज मिर्टू संगे लराई कोडछे शे अबस्थाते हो उनी शे बाबार समाने स्थितो उनी बाबा छारा आर कुनु शब्दोई उनार मुख्ठे के बेरो देनना यवां जोकन ढक्तार आश तेन उना के देहते हैं जोकन ढक्तार के उन्ही हाशीई मुखे नखार समने होग दिते हैं आमी ठीक आछी तिअब ढक्तार आश्चोरचे तेन कारों डाक्तार आमाँके निजय बक मिगा भाथा बोलते जिह एथो सीरियस प्यसंट एबग उनार लिबर सिरोसिस छिलो मेंली एबग लिबर सिरोसिस ठाका पैशंट रा कोखो नो एतो शांतो भाबे एतो रिलाक्स ली ठाकते पारे ना कारण तादेर शोरीरे जे टोकसिन थाकेश एटा ब्रेइन ए चोले चाए जार कारोंने तारा चितकार चा पेचा मेंची एबगं बिभिन्नो आनाप्षानाप कथा बला एटा नेचुरेल होई किन्तु उनार खेत्रे देखाय गलो सम्पून बेतिक्रोम उनी सम्पून शांतो छिलें एबगं शबार संगे शुदो एक्टा शांतीर बाताबरन एबगं सबार संगे शुदो बाबार बाधाबर्ण बनि एबगं डाक्ता डाव से बाताबर्ण के क्याच करे छे एबगं उनारा बोलेछैन उनी एक जुन दिभबव आत्मा उन्हीत संपून भववे गाछैन ता उन्हीत चले जेते होच्छै डाक्ता निजे बोलेछैन ता औरले भाबुन जिनी महान जिनी जीवनेर सम्पोनो पूर्षाट आमरा ओंतीम दीने जो दी शेई कथा गुली के मने राखते पारी ताहले ही बुझाजाई जी आमी जीवने सक्सेस आर जेटा आमी बेहंजी जीवने देखते पेरे छी बेहंजी लास्ट अब दी शुदु बाबा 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 एई शब्द हुआ उनी शुदु बाबार कथाई बोले गाछें जी बाबा शी परोमधामे ठाकें उनार का चामी ठाकें एबबां जोखन डाक्तार आशे, डाक्तार के पर्जोंतु उनी बाबार परीच होए दिये गाछेन। एबं किछु शमयर मद्दे उनी खावार खावार पर खुब सिरियस होए गाछेन। एबं उनाके ICU ते शिप्ट करा होए, एर परे उनी सेंसलेस होए गाछेन। एर परे आरुनार सेंसाशेनी। ताहले आमरा देखते पारलाम, जे लास्ट अबदी उनी शुदु बाबार परीच होए दिये, बाबार शेबा दिये ही गाछेन। ताहले एई महान आत्माके आमादेर सतो-सतो कोठी-कोठी नमोशकार। एवं आमी नी जेके अनेक धोन्नम अने कोरी। जे एई संगम जुगेर अन्तिम शमये। आज एमन महात आत्मार काच शंगे। उनार शेबाते भगवान आमाके देखे छेन। आजिक बाबामाके ठाकार शेषोभाग गोठुकु दिये छेन। एर जोनना आमी बाबाके एवं बहेंजी के दुनों जोन के इई सतो-सतो नमोशकार। शतो-सतो नमोशकार। ओम शान्ति। ओम शान्ति। ब्रह्मा कुमारी के साथ जोडने के बाद। जीवन में चलते हुए मेरा जीवन का प्रश्नवर उत्तर था। जो खोज बहेंजी से मिला हो मैं अभी शेयार करता हूँ। जीवन का उद्धिष्य क्या है। शंगसार में तुमारा कर्तब्व क्या है। कर्मबरा या भगबरा। परमत, मनमत और स्रिमत किया। और ग्यान को कैसे जीवन के अनुभब में लाए। ये बहेंजी ने सिखाया। आज की दुनिया में भॉय, और शानती, दुख और बीमारी से भड़ा हुआ है। इससे कैसे बाचना वो भी भेंजी ने हम सबको बहुत अच्छी तरह सिखाया। इसलिए आज हम कुई भी परिस्थिती के साथ लिपट सकते हैं, सामना कर सकते हैं। ऐसा सामना करने का शक्ति उन्हें मुझे दिया। मेरे जैसे बहुतों को दिया है। ओम शान क्यांना करता है। 1995 तथम जखन कोभीता विएंजी आगर्त लाइ आशें। तखन उनास्षमे अमार पुरिच्चोय है। उनी अमाके दिये पथम शाबा कोरिया चें। पथम राखी बंदन उस्षब आगर्त लाइ तो है। प्रेस्क लाजे। तबुनी अमाके बोलचें आपनाके एटा कॉंड़क्ट करता है। तब मैं बहलम बहांजी आम इतुर कोभनों कोडिनेट कोरिनी। तब आपने पाढ़बेन। बाबा आचे बाबा अपनाके दे कोड़वेन। शवं टोड़ों कि न भी निपटे गप लिखेशचे राजन आतारतक चाहिए जबात की लाजसा प्रग्रम्टी राखिर प्रग्रम्टी टो की फिरखते। बढ से का ऊप्रद्ध есте क का की खुषी हो दोजें जन जा एक फिरखते। पर उंको शुन्दरवाबे है थार पर थे के बेहनधी आम आपके बोलें अपना के कोर्स कर थे चाहिए हुए ताइसी मुझा पर भश्री कर दो तो कोर्स उनी कोराने नामाके अनाक मध्यामियक्ता वेपार देखेछी जे उनी मात्री शुलव आचरन छिलो उनार एतो कोमल सभाब छिलो उनी खुब क्रियेटिव छिलें एवं पोजिटिव छिलें उनी शभाय के उठ्षाव दितना अमी तो उनार संगे थेके एतो उठ्षाव पिया छिए एतो प्रेरोना पिया छिए उनी शुदु शुदु शेबाई ही शेबा करते नार जोगेर उपर खुब भेशी ध्यान देतेन। उनी अमादेर के सभाई सभ्षमें बलतेन के अपनारा जोगेर मद्दे मन लागान। त जोग भाठ्ती भी करते हैं तो तार पर अखान ते जखन प्रोग्राम कोड़े जखन घिल लाम तार जखन कोर्सों कोंपलीट कोलाम तो बहेंजी तो जखन देखला हम जे दिने पर दिन शेबार प्लेन कोड़े जाच्छे तो उनार रेक्टा लख छिलो तो शारा जखन अब्डी शोलत शेंटर त्रीपुरत होयाँ छे एर मद्दे बांगलादेश चार्टा सेंटर कोरेशन ते एई अलप शोमायर मद्दे उनार स्वेबार एद्या स्पीड छिलो एदो उनी शर्कारे तरव ठेके ए एदो शुंदर भावे शब किछी शाज्यो पेह चे जर्कार संस्मा आमदेर के मानववय मुल्लोभ जागरण जौलन जा जा कर्मोषुची आमदेर राचे शेगुलिक जौलन आमदेरके उत्षाय करतेना अब आमदेरके सह जुग करे छाँ ते एः भावे आम रा करताम यहजी भावे एवाविल्ग बोन थेर संस्मे प्रणा तो ब्यहांजी शब्षमाई चाहितेन जे भाई बोनेरा जाते बाबार मत हाय, ब्यहांजी लख्ख छीलो जे शेबा मध्धु दिये शबाई के बाबा के प्रत्तोक्षकरा, एबंग एटा एखन अनेक अनेक उन्नोत होय छे एबंग शेबा एखना चोले आर्षचे, ब्यहां जो तो तो वरी होय तो आखन दीन राथ, बहांजी अमादार के निया स्यवा कोरे चैन अबंग आप शेबा वर्याजिए शबाता अजिन कोरे चैन अजिए खिए अर्यान कोरे चेन. तार ठिक तीन मास पोरी आमार ब्याप्षाते एक पोरी बर्तन चोले एलो आमी लाइश्टुकर ब्याप्षा कोरता हम एगुली सब नस्तो है अगा गुज लामना की चुक की कुरतो हावे बहेंजी आमाके बोलें तुमि जा जानो ता यह कोन ते एरमोद्दे थे के एक्ता बिज्नेस आमी बेचे उनांके बोल्लाम जसेता कोरब हो आमी भावलाम की अचा उन्हीन जोहल कोल छे और मुरुरी ते शुनछी जे बाबा जाब गोले ताई मेने नावा शेवाभी चला, मेने निलाम, उना के बोलाम नामा करन करते, आमी बोले जे नामता एक्ट छोट्ट गोरे कोल बेल, उनी नामता राकलो बहुत बढ़ करे, डिवाइन विशान, आमी बोले या तो बढ़ो नाम दिलें, शेटा आमार इच्छेर बिरुद्धेई छिलो, जाई होग, शुरू होलो बिजनेस, बोले जे छोटो टाई एक दिन देख्वेन बड़ो हवे, की संकल पेर पावार आजके शारा त्रिपूराते, जोदी देखा जाए, जे एई डिवाइन विशानी आमार लाइने नामबर उगाना, आम उनार शंकल पेर जेकी पावार एटा धीरे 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 बुस्त शरू कर लाँ, एक दिन आमी निजे इदेखे छिलाम, बिलोनियाते, फेनी नोदीर मुद्धे दिये, चारर मुद्धे उने हेटे जाचे, आमी बहेंजी कोथाई जाचे, बढले जामी एक शामने जा बांला जानेनना, बेली बांला देशे सेंटर कुलें, शत्ति आज के एग लिए इधियाश होए रोिलो आमातेर जीओने पेहंजी के चे, आमरा कोतो संपत्ति आक्ता आज के बहेंजी के हरियो आज के, कोतो मुद आटा संपत्ति हारालाम एटाचे, की जीनीश एकोड़ ध कविता दीधी के बारे में क्या कहें? ममता की मूरत थी हमारी कविता दीधी. सबसे पहले कुदर्ती हम लोग मधुबन में थे जब मेरा ट्रांसफर अगरतला के लिए आना था तो मधुबन में construction department में विरेंदर भाई जी हैं जिनोंने सबसे पहले हमारा introduction कविता दीधी से करा अच्छा आप त्रकुरा जा रहे हैं वहाँ पे वेक कवीता बहनजी है बहुत ही हिलपफुल बहुत प्यार से बाबा का ग्यान वो संझाती हैं और देती हैं तो इस लिहाद से उन्होंने नंबर दिया और सबसे पहले जब हमने कॉल किया पहले कॉल से ही कभी भी ये नहीं ल मिला लेकिन युगल ने शिवरात्री के दिन पहली बार सेंटर में कदम रखा इतने बड़े व्यवस्था को संभालते हुए और आप जानते हैं कि शिवरात्री में कितनी व्यस्तता होती है उसके बावजूद दीदी ने काफी समय दिया और दीदी का सबसे पहला सेंटेंस व जो भी हमारे अंदर थोड़ी सी अनिश्चितता थी या थोड़ा डाउट था वो इस एक सेंटेंस से ही खत्म हो गया उसके बाद टाइम टू टाइम दीदी ने कभी सेंटर से भोजन भिजवाना कभी अभिजीत भाईजी के थ्रोन ने राखी भी भिजवाया पुदरती व हमारे से पेलीफोन पर बात करना और दीदी की दो विशेष्टाएं थी कि हमेशा दीदी बहुत पेशेंस के साथ सब को पूरा सुनती थी और बहुत प्यार देगी थी हमारे वहां रहते रहते ही उशा बजार सेंटर भी बाबा का नया बना जिसमें कुछ योगदान करने क मौका मिला और अन्त के समय में दीदी जी की लौकित माता वहां पर दिलोतमा माता जी भी आई उनसे भी ब्लेसिंग्स लेने का मौका मिला हमें तो सबसे अच्छी प्रोग्राम तो वहां पर मुझे मैं दो हजार बाइस के मेंने में उन्ने से पहनों का समर्पित समारो जहां पर मदुवन से भी कई आये थे और प्रोग्रा के चीफ मिनिस्टर भी आये थे तो ऐसी महान हस्ती को हम दिन से सिल्यूट करते हैं शत्षत नमन करते हैं ओम शान्ति दीदी की दूरदर्शिता भी बहुत जबरदस थी उन्होंने अरालिया में ही एक छोटा सा मदुवन बना लिया था जहां पर आप तपस्या धाम बाबा का कुटिया ये सब देख सकते थे और गैनिक गार्डन और ये दीदी बहुत प्यार से अराम से हम सब को उसके बीच म और पेशन्स कई बार हमारी व्यस्तता के कारण हम रेगुलर क्लास नहीं भी कर पाते थे तो जब कभी भी हम इतवार को मुर्ली सुनने जाते थे तो दीदी ने सबसे पहले ये पूछना आपने ब्रेटफस्ट किया है और यदि हा या ना में कुछ भी जवाब होता दीदी हमें उपर ले जाती बिढ़ा करके वकाइदा कई बार तो अपने हातों से दीदी ने पूरी हमें तल कर खिलाया है जो मैं कभी भूल नहीं सकता हूँ ऐसी महान हस्ती को दिन से सलीव ओम शाथी